हेलो दोस्तों ntpc cbt 2 में लेवल फोर और लेवल सिक्स का एग्जाम 9 और 10 मई को लिए जाएंगे और इसके लिए सिटी इंटीमेशन लिंक 26 अप्रैल को ही एक्टिवेट करा दिया गया है। तो अभी तक लेवल फोर और लेवल सिक्स के लिए जो भी कैंडिडेट एग्जाम देने वाले हैं, लगभग कैंडिडेट ने अपना सिटी चेक कर लिया है कि उनका एग्जाम किस सिटी में होने वाला है। तो मैंने कई कैंडिडेट का एग्जाम सिटी देखा जिससे पता चला कि कुछ कैंडिडेट का होम सेंटर दिया गया है, कुछ कैंडिडेट का बगल के स्टेट में सेंटर दिया गया है, वहीं कुछ कैंडिडेट का बहुत दूर सेंटर दे दिया गया है। सारा डाटा मैं आप लोगों को दिखाने वाले हैं और एक ऐसे कैंडिडेट है जिनका एग्जाम सेंटर सबसे दूर दिया गया है, लगभग बत्तीस सौ किलोमीटर दूर इनका एग्जाम सेंटर दिया गया है। साथ ही इस वीडियो में जानने वाले हैं क्या लेवल फाइव, लेवल थ्री और लेवल टू के लिए भी एग्जाम सेंटर इसी प्रकार से दिए जाएंगे और क्या cbt 2 exam के लिए एग्जाम स्पेशल ट्रेन चलेंगे या नहीं, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो लेवल फोर और लेवल सिक्स के लिए जितने भी कैंडिडेट एग्जाम देने वाले हैं उनमें से लगभग कैंडिडेट ने अपना एग्जाम सिटी चेक कर लिया कि उनका एग्जाम सेंटर किस सिटी में रहने वाले हैं। तो कई कैंडिडेट का एग्जाम सिटी देखने के बाद पता चला कि कुछ कैंडिडेट का एग्जाम सेंटर होम स्टेट में ही दिया गया है, कुछ कैंडिडेट का बगल के स्टेट में दिया गया है, वहीं कुछ कैंडिडेट का एग्जाम सेंटर बहुत दूर दे दिया गया है। आप लोग खुद देख सकते हैं कि मैंने ntpc cbt 2 exam center के रिलेटेड एक पोल डाला था जिसमें कि लगभग सोलह सौ कैंडिडेट ने भाग लिया। इसमें मैंने पूछा था कि ntpc cbt 2 में आपका एग्जाम सेंटर कितना दूर है और इसमें मैंने चार ऑप्शन डाला था जिसमें कि पहला ऑप्शन था कि पाँच सौ किलोमीटर के अंदर दिया गया है, दूसरा ऑप्शन था पाँच सौ किलोमीटर से हज़ार किलोमीटर के बीच में दिया गया है, तीसरा ऑप्शन था हज़ार किलोमीटर से अधिक दिया गया है, वहीं चौथा ऑप्शन था मैं cbt 2 exam नहीं देने वाला हूं, जिसमें कि पंद्रह प्रतिशत कैंडिडेट ने वोट किया है। इसमें आप लोग देख सकते हैं कि सोलह प्रतिशत ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका एग्जाम सेंटर पाँच सौ किलोमीटर के अंदर दिया गया है, छियालीस प्रतिशत ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका एग्जाम सेंटर पाँच सौ किलोमीटर से लेकर हज़ार किलोमीटर के बीच दिया गया है, तेईस प्रतिशत ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका एग्जाम सेंटर हज़ार किलोमीटर से अधिक दिया गया है। और मैंने आप लोगों को कुछ देर पहले ही बताया है कि कुछ कैंडिडेट का एग्जाम सेंटर होम स्टेट में ही दे दिया गया है, कुछ का बगल के स्टेट में दिया गया है और कुछ का एग्जाम सेंटर बहुत दूर दे दिया गया है। आप लोगों ने खुद देखा कि छियालीस प्रतिशत ऐसे कैंडिडेट हैं, यानी कि लगभग पचास प्रतिशत मानकर चले तो पचास प्रतिशत ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका एग्जाम सेंटर पाँच सौ किलोमीटर से लेकर हज़ार किलोमीटर के बीच दिया गया है, यानी कि बगल के स्टेट में दिया गया है। वहीं तेईस प्रतिशत ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका एग्जाम सेंटर बहुत ही दूर दे दिया गया है। वहीं सोलह प्रतिशत ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका एग्जाम सेंटर मात्र पाँच सौ किलोमीटर के अंदर दिया गया है। एग्जाम सेंटर ना ही जोन वाइज बनाया गया है, ना ही स्टेट वाइज बनाया गया है। इस कैंडिडेट का आप लोग देख सकते हैं कि ये कैंडिडेट जम्मू से है, जबकि इनका एग्जाम सेंटर तिरुचिरापल्ली दिया गया है, यानी कि तमिलनाडु स्टेट में दिया गया है। तो इस कैंडिडेट का कहना है कि मेरा एग्जाम सेंटर 3200 किलोमीटर दूर दिया गया है, तो इससे यही लगता है कि सबसे अधिक दूरी पर इस कैंडिडेट का ही एग्जाम सेंटर दिया गया है। अगर बात करें क्या इसी प्रकार से लेवल फाइव, लेवल थ्री और लेवल टू में एग्जाम सेंटर दिया जाएगा, अगर कुछ बदलाव नहीं किए जाते हैं तो इसी प्रकार से आप लोगों का लेवल फाइव, लेवल थ्री और लेवल टू में एग्जाम सेंटर देखने को मिलेगा। क्योंकि लेवल फोर और लेवल सिक्स में सबसे कम कैंडिडेट हैं, फिर भी एग्जाम सेंटर इतना दूर दिया गया है, इसलिए अगर कोई बदलाव नहीं होते हैं तो लेवल फाइव, लेवल थ्री और लेवल टू में भी आप लोगों को इसी प्रकार से एग्जाम सेंटर देखने को मिलेगा। और सबसे ज़्यादा परेशानी उस कैंडिडेट को होने वाले हैं जो कि हर एक लेवल के लिए क्वालिफाई है, उन्हें हर एक लेवल के एग्जाम देने के लिए जाना ही पड़ेगा। अगर वे पाँच लेवल के लिए क्वालिफाई है तो पाँचों लेवल के लिए यानी कि पाँच बार उन्हें सी बी टी टू एग्जाम देने जाना पड़ेगा। इसलिए अगर आप लोग जितने लेवल के लिए क्वालिफाई हैं उतना सी बी टी टू एग्जाम आप लोगों को देने जाना पड़ेगा। अगर बात करें सी बी टी टू एग्जाम के लिए कोई स्पेशल ट्रेन चलाए जाएंगे या नहीं, तो खासकर रेलवे के एग्जाम में यही देखा जाता है कि रेलवे के एग्जाम में स्पेशल ट्रेन चलाए जाते हैं, तो संभावना है कि सी बी टी टू एग्जाम के लिए भी स्पेशल ट्रेन चलाए जाएंगे। तो खासकर रेलवे के एग्जाम में यही देखा जाता है कि स्पेशल ट्रेन चलाए जाते हैं, इसलिए सी बी टी टू एग्जाम के लिए भी स्पेशल ट्रेन चलाए जा सकते हैं। तो अभी आप लोग किसी भी स्पेशल ट्रेन का इंतजार ना करें। अगर किसी भी बस या ट्रेन में सीट मिल रहा है तो आप लोग अपना सीट बुक कर लें, क्योंकि अभी किसी भी प्रकार की ऑफिशियल जानकारी स्पेशल ट्रेन के बारे में नहीं दी गई है। संभावना है कि रेलवे के अन्य भर्ती की तरह सी बी टी टू एग्जाम में भी स्पेशल ट्रेन चलाए जा सकते हैं, इसलिए अभी आप लोग स्पेशल ट्रेन का इंतजार ना करें। अगर किसी भी बस या ट्रेन में सीट मिल रहा है तो आप लोग अपना एक सीट बुक कर लें। तो स्पेशल ट्रेन के बारे में जैसे ही मुझे कोई जानकारी मिलती है मैं आप लोगों को तुरंत बता दूंगा। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। N T P C C B T two exam के रिलेटेड जैसे ही कोई और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।